भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जा रहे दूसरे ODI मुकाबले में टीम इंडिया के धुरंधर बल्लेबाजों ने ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों की धज्जियाँ उड़ा दिया है। पिछले ODI में हार से बौखलाए भारत के सभी बल्लेबाजों का गुस्सा ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों पर टूट पड़ा। rohit sharma हो या शिखर धवन या फिर kl rahul, सभी ने ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों को जमकर धोया। शिखर धवन, विराट कोहली और kl rahul की अर्धशतकीय पारियों की बदौलत भारत ने ऑस्ट्रेलिया के सामने 340 रनों का विशाल लक्ष्य दिया है। भारत की तरफ से शिखर धवन छियानवे रन, विराट कोहली अठहत्तर रन और kl rahul ने 80 रन बनाए। इसके अलावा rohit sharma ने भी 42 रनों की महत्वपूर्ण पारी खेली। लेकिन इस दौरान पारी के दसवें ओवर में बड़ा हादसा हो गया, जिसे देखकर कुछ पल के लिए स्टेडियम में मौजूद दर्शकों के बीच भी सन्नाटा छा गया। दरअसल हुआ यूँ कि दसवें ओवर की दूसरी गेंद शिखर धवन को इतनी जोरदार लगी कि मैदान पर ही लेट कर कराहने लगे। चोट इतनी गंभीर थी कि धवन के जान पर बनाई। गनीमत यह रही कि कोई अनहोनी नहीं हुई। धवन को ऐसे मैदान में देखकर एक समय तो ऐसा लगा कि उनका बचना मुश्किल है, लेकिन इसके बाद आनन फानन में डॉक्टरों की टीम को बुलाया गया। काफ़ी मशक्कत के बाद एक बार फिर धवन उठ खड़े हुए। इसके बाद तो शिखर धवन ने तबाही मचा दिया और जमकर ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों को धोया। धवन अपने शतक के काफ़ी करीब थे, लेकिन मात्र चार रन से ही चूक गए। खैर, भारत के लिए अच्छी बात यह है कि चोट लगने के बावजूद शिखर धवन मैदान में डटे रहे। धवन की धुआंधार पारी की बदौलत ही भारत ने 340 रनों का विशाल स्कोर खड़ा किया। दरअसल शिखर धवन का हालिया फॉर्म कुछ खास नहीं रहा है। यहां तक कि शिखर धवन को टीम से बाहर करने की मांग उठ रही थी, लेकिन भारत के लिए करो या मरो की स्थिति बने इस मैच में तूफानी पारी खेलकर गब्बर ने साबित कर दिया है कि आज भी वह भारत के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज हैं। अब देखना होगा भारतीय टीम के गेंदबाज 340 रनों के लक्ष्य को डिफेंड करने में कामयाब होते हैं या नहीं। खास तौर पर ऑस्ट्रेलिया के सलामी बल्लेबाज डेविड वार्नर और आरोन फिंच को जल्दी आउट करना होगा।